JPL electrical learning में आपका स्वागत है आद इस learning session के अंदर हम आपको 3000 rpm से 1440 rpm के connection किस प्रकार रख रहे हैं यह बताएंगे इस motor के अंदर इसकी winding high speed की जैसे की हुई है जिस प्रकार हम high speed motor की winding करते हैं उस प्रकार इसकी high speed winding की गई है पर इसके connection हमें 1440 rpm पर करने हैं इस motor के अंदर 6 headset हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, से high speed में इसकी winding की गई है अब हमें इसकी connection 1440 rpm में करने हैं और विभिन motor के connection है winding data हमारे description में लिख दिया गया है वहाँ पर जाकि आप देख सकते हो अब हमने mention कर रखा है इस motor के अंदर 6 headset है डिली हुए है 6 coil है एक, दो, तीन, चार, पांच, सेश और हर coil के दो सीरे है एक छोटा सीरे है एक यह बड़ा सीरे है और यह 8, 10 और 12 पिच के अंदर डिली हुई है और इसके अंदर 32 है और single layer के अंदर है यह, single layer में डिली हुई है, double layer में डिली हुई है अब हम इसके connection स्टार्ट करते हैं इस coil से connection को स्टार्ट करेंगे इस coil के दो सीरे है, एक बड़ा सीरा है और एक थोटा सीरा है इसका जो थोटा सीरा है वो यहाँ से देखिए आप एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर जो चार नंबर कोईल है उसका जो बड़ा सीरा है इसका जो बड़ा सीरा है और इस कोईल का जो थोटा सीरा है इन दोनों का अपसमें बंद कर देंगे यह हमने स्लिव डाली और एक, दो, तीन, च्यार, इसका थोटा सी रहा, इसका बड़ा सी रहा, अप से में बंद करती है कनेक्शन को फुली टाइट कर देना है करता है भुए इसको बंद कर दिया आप को रुकолर के करता है इस कोईल से मेंने स्टाट केश का दो बड़ा सीरा उसका थोड़ दिया इस कोईल का थोटा सीरा वह यहां से एक दो, तीन, और चार तो गएल के बड़े सीरे की साथ बंद बंद हो चुक है ठीक है अब हम दूसरी कोईल लेते हैं यह बंद ऊचके हैं इसका बड़ा सीरा बच्चु का और इसका थोटा सीरा बच्चु का इनको थोड़ देते हैं एक बड़ कि इसको बंद कर दिया यह कनेक्शन हम 3000 रिप्यम से 1444 रिप्यम के कनेक्शन करते हैं वाइंडिंग 3000 रिप्यम में कीगी यह कनेक्शन इसके 1444 रिप्यम में करते हैं कोई भी मोटर उसके कनेक्शन कर सकते हैं यजिए प्रकाट 1440 अरिप्यों के 760 आरिप्यों में अगर हमें कनेक्शन करने हो तो इसके भी इसी प्रकाट कनेक्शन होते हैं उसकी वीडियो हम आपको मैं सेस्टन के अंदर उपनावध करवा देंगे एक, दो, तीन, चार, चोटे, इसका बड़ा सीरा, कोईल का छोटे सीरा इनको बंद कर दिया, ठीक है, एक, दो, दो कोईल उचके, अब हमारी तीसरी कोईल आईए, तीस कोईल का बड़ा सीरा छोड़ना है, वर इसकोईल के छोटे सीरे को यहां से, एक, दो, तीन, चार, दोनों को आप से बंद कर देती है इन दोनों को मुने बंद कर दिया है कर दो आपको समिझ में आ गया होगा आप वो कनेक्शन दुबरह रिपेट करवा देते हैं जी हमारा पहला सेट लिया था हमने कोईल का इसका बड़ा सेट लिया इसका थोटे सीरी को हमने एक दो तीन चार तोटे सेट के बड़े सीरी के साथ बंद कर दिया इसका थोटा सीरा इसका थोटा सिरह बद सुका है इसके बाद दूसरा सेट लिया इस सेट का बड़ा सिरह एक दो तीन चार अपने से चोटे सेट के चोटे सिरह के साथ बंद कर दिया है इसे परकार हमने तीसरा सेट लिया इसका हमने बड़ा सिरह थोड़ दिया और इसका जाओ छोटा सिरह है उसको लिए एक दू तीन और चात थोते सेट के साथ बंद कर दिया है और इसका थोता सिर्फ बच सुगा है बहर वाले उनके बड़े सहीरे बच्छे थीन ओर अंदर वाले इनके तोठे समय चेह ऑपिक है अब आपको हम स्टार ओडर टायम क्नेक्षन किस परा만 किया जाते से इसके यह भी पता देते हैं अगर हमें हमें यहां स स्टार में चलानाई हो छो ओम रे मारे जो भारवाले जो बड़े सीरी शिर्य बस्पच्चे हैं तोी esperar मैं सप्ट्लाई देनीए और अंदर के जो एक थो तिन वायर है इन यो को आपस में बंद कर देंगे इन तेनों का आपस में बंद कर देंगे तेनों के स्प्लाई देनी है अगर हम इसकी डेल्टा में कनेक्शन करने हो तो डेल्टा में कनेक्शन करने के लिए हमें यहां से एक नमबर और जो पास वाला इसका यह देखिए, यह हमारी एक नमर कोईल है, यह हमारी दो नमर कोईल है, इसका जो पास वाला सेट है, इन दोनों को आपस में बाहर निकाल देंगे, यह हमारी नेक्स्ट कोईल, इस कोईल का, और इन दोनों के पास वाले सीरे हैं, इन दोनों को बाहर निकाल देंगे, इस कोईल का और इस कोईल का जो पास पास सीरे इंगन को बाहन निकाल ये हमारी डेल्टा में डेरेक्षण होगी इसके एक दो तीन चार shifts है दे बाहन निकलते हो स्टार के अंदर एक तीन पांच बंद रोजा तो चेट S बाहर निकलते हैं